नमस्कार दोस्तों, मैं इंद्रजीत। फ्रेंड, आज बेहद इंपॉर्टेंट टॉपिक में बात करने वाला हूं। जो बच्चे क्लास टेंथ में अभी फर्स्ट डिवीजन पास हुए हैं, उन सभी बच्चों के लिए एक सुनहरा मौका है। वे prayas एंट्रेंस एग्जाम देकर कक्षा ग्यारहवीं में लेटरल एंट्री के तहत प्रवेश ले सकते हैं। इसके लिए prayas विद्यालय ने एक नोटिफिकेशन जारी किया है, जिसके बारे में अभी हम पूरे वीडियो में अंत तक चर्चा करेंगे। तो आप चैनल में पहली बार जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर जरूर करिएगा और वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। सारा डिटेल बताएंगे कि कैसे आपको फॉर्म भरना है, क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, साथ ही कैसे आपको तैयारी करनी है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर कैसे देख सकते हैं, पूरा डिटेल में बताएंगे, कितनी सीटें हैं। चलिए अभी फिलहाल अपन देखते हैं। तो छत्तीसगढ़ राज्य में नौ prayas आवासीय विद्यालय संचालित है। इन विद्यालयों की कक्षा ग्यारहवीं में विभिन्न जाति वर्ग समूह अंतर्गत एक सौ अड़तालीस सीट रिक्त है, जो कि परिवर्तनशील है, मतलब ये और बदल सकता है। चलिए अभी हम देखेंगे इसमें कौन से prayas में कितना सीट है जिसके लिए अभी एंट्रेंस एग्जाम लिया जा रहा है। देखिएगा स्क्रीन पर आपको सारा चीज दिखाया जाएगा। सबसे पहले हम बात करेंगे बालक रायपुर सड्डू, जहां केवल आप गणित लेकर पढ़ाई कर सकते हैं और जेईई मेंस के यहाँ तैयारी कराई जाती है। इसमें आप देख पा रहे होंगे अनुसूचित जनजाति बालक के लिए सात सीट है, पीवीटीजी बालक के लिए आठ सीट है और कन्या के लिए तो दोनों में ही सीट नहीं है। साथ ही अनुसूचित जाति अर्थात एससी के लिए बालक में चार सीट है, अन्य पिछड़ा वर्ग में बालक में चार सीट है, सामान्य में आप देख पा रहे होंगे तीन सीट है, टोटल छब्बीस सीट prayas सड्डू के लिए, जो कि बहुत बड़ा है। आप देख पा रहे होंगे स्क्रीन पर छब्बीस सीट मायने रखता है। इससे पहले भी एंट्रेंस एग्जाम हुए हैं, लेकिन इतना सारा सीट prayas सड्डू में और इस बार सारे संकाय को मिला है, मतलब सारे कैटेगरी की मैं बात कर रहा हूं। अनुसूचित जनजाति की बात करें चाहे जाति की बात करें, पीवीटीजी, अन्य पिछड़ा वर्ग, सामान्य, सभी को।
अब हम देखेंगे कन्या रायपुर, जो कि गुढ़ियारी में है। तो इसमें देखिए बालक में सब जीरो जीरो दिखाएंगे ना, क्योंकि कन्या वाला है ये। जैसे उसमें रायपुर बालक में जब हम देखे थे तो उसमें जीरो जीरो दिखा रहा था कन्या में, तो ऐसे आपको समझ जाना है। देखिएगा कन्या में यहाँ रायपुर में चार सीट, पीवीटीजी का है आपका छः सीट, और आपका अनुसूचित जाति का है पाँच सीट, और अन्य पिछड़ा वर्ग का पाँच सीट, सामान्य का तीन सीट। तो इस प्रकार तेईस सीट है। पहली बार इतना ज़्यादा सीट रायपुर गुढ़ियारी में, ये आपके लिए ब्रेकिंग न्यूज़ है भाई। चले देखिएगा बिलासपुर में, जहां आप आर्ट्स या कॉमर्स लेकर पढ़ाई कर सकते हैं, तो यहां आप देख पा रहे होंगे अनुसूचित जनजाति बालक चौदह सीट और कन्या का दो सीट। वहीं पीवीटीजी में आप देखिएगा बालक तीन सीट, कन्या एक सीट। फिर अनुसूचित जाति में देखिएगा बालक पाँच सीट, कन्या जीरो, और अन्य पिछड़ा वर्ग में दोनों में पाँच पाँच सीट है, बालक और कन्या। साथ ही सामान्य वर्ग में आप देखेंगे कि एक सीट है मात्र। टोटल 28 बालक हैं और आठ कन्या। इस प्रकार 36 सीट बिलासपुर में खाली है, जिसके लिए अभी इंटर एग्जाम होने हैं। उसी प्रकार आप सरगुजा का भी देख सकते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ मैं दुर्ग का दिखा दूं आपको, देखिएगा दुर्ग का अन्य पिछड़ा वर्ग एक भी सीट आपको गर्ल्स में नहीं मिलेगा, बॉयज़ में तो एक सीट है भी। वहीं अनुसूचित जनजाति में देखेगा बालक में चार सीट है, कन्या जीरो है, पीवीटीजी में दोनों ही जीरो है। और अनुसूचित जाति में अर्थात एससी में बालक के लिए तीन सीट है, कन्या के लिए एक भी सीट नहीं है। उसी प्रकार सामान्य वर्ग में बालक के लिए दो सीट है, कन्या के लिए एक भी सीट नहीं है। और यहाँ आप सभी जानते हैं जो बॉयज़ होते हैं वो बायो लेकर पढ़ सकते हैं। दुर्ग एकमात्र शानदार prayas का इंस्टीट्यूट है, समझिए आप, जहाँ से बेहतरीन से बेहतरीन रिजल्ट प्रतिवर्ष दिया जा रहा है। चाहे आप नीट की बात करें, चाहे आप जेईई मेंस की बात करें। चले बाकी का भी आप देख सकते हैं कितनी कितनी सीटें हैं, स्क्रीन पर सारा चीज़ शो आउट हो रहा है। टोटल आप देखिएगा 148 सीट है हमारे पास।
और देखिए यहाँ लिखा है, इन prayas आवासीय विद्यालयों की कक्षा ग्यारहवीं में अध्ययनरत विद्यार्थियों का संकाय परिवर्तन की ऑनलाइन प्रक्रिया जारी है। अभी ये चली रहे तो सीट में और परिवर्तन हो सकता है। चलिए आगे देखिएगा, योजना अंतर्गत शामिल क्षेत्र, इसमें आप देख पा रहे होंगे कि संपूर्ण अनुसूचित क्षेत्र में स्थित शासकीय अशासकीय शालाओं से कक्षा दसवीं उत्तीर्ण विद्यार्थी इसके लिए पात्र होंगे। साथ ही नक्सल प्रभावित एल डब्ल्यू ई घोषित ऐसे जिसे अथवा नक्सल प्रभावित जिले के ऐसे भूभाग जो अनुसूचित क्षेत्र में शामिल नहीं है, वहां पर आदिवासी उपयोजना क्षेत्र में स्थित शासकीय अशासकीय शालाएं, ये सभी आपका पात्र रहेगा। विशेष रूप से कमजोर जनजाति जैसे कमार हो गया, बैगा हो गया और आपका बिरहोर हो गया, पहाड़ी कोरवा, अबूझमाड़िया, पंडो और भुंजिया, ये जो आपका विशेष रूप कमजोर जाति है इनके लिए प्राथमिकता है prayas में। मापदंड आप देख सकते हैं कि सबसे पहले आपको यही डिसाइड करना पड़ेगा कि आप क्लास टेंथ का जो अभी रिजल्ट आया है बोर्ड एग्जाम का, उसमें 60 या 60 प्लस लाए हैं कि नहीं लाए हैं। उससे कम वाले फॉर्म ना भरें, उनकी प्राथमिकता ऐसे ही रद्द हो जाएगी। क्लियर? लेकिन अगर कोई बच्चा नक्सल हिंसा से सीधा प्रभावित है, उनके परिवार के बच्चों को ये जो प्रावधान है 60% वाला वो लागू नहीं होता है, ध्यान रखिएगा। और उन्हें संस्था में सीधे प्रवेश दिया जाएगा, बशर्ते वह जो अभी एंट्रेंस एग्जाम होगा उसमें वो शामिल हो जाए, बैठ जाए। बाकी वो अच्छा नंबर लाता है नहीं लाता वो बात की बात है, वो बैठ जाए बस। आगे आप देखिएगा कि ये जो एंट्रेंस एग्जाम होना है क्लास टेंथ के लिए, सॉरी इलेवेंथ के लिए, तो इसमें आपको हर जिले में इसका सेंटर नहीं मिलेगा जब आप एंट्रेंस एग्जाम देने जाएंगे। इसके लिए पांच संभाग वाइज डिसाइड किया जाता है, जैसे रायपुर हो गया, दुर्ग, बिलासपुर, अंबिकापुर और जगदलपुर। यहीं आपको जाकर पेपर देना है। इसके बाद आप देखिएगा प्रश्न पत्र की रूपरेखा, तो ये तो जो प्रीवियस ईयर का था वही है सेम, कोई चेंजेस हुआ नहीं इस पर। चालीस नंबर का आपका गणित, जीव विज्ञान, वाणिज्य एवं कला वालों का है, कोई एक चयन करना है इसमें। मानसिक योग्यता आएगा चालीस नंबर का। इसके लिए हमारे चैनल में सारा डेटा है आपके पास, कोई दिक्कत नहीं होगा, पढ़िए वहाँ से सिलेक्शन हो जाएगा। भाषा देखिएगा हिंदी और English दोनों में से कोई एक का चयन करना है। और है आपका सामान्य ज्ञान, ये आपका बीस नंबर का, तो इसके लिए भी वीडियोस बने हुए हैं ऑलरेडी। तो चैनल में सारा चीज़ है, आप पूरा मटेरियल उठाइए, देखिए, पढ़िए, सिलेक्शन कराना है तो। इसके बाद देखिएगा प्रश्न जो है वो बहुविकल्पी होगा, अर्थात ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन होंगे। ओ एम आर सीट आपको दिया जाएगा जहां आपको गोला भरना रहेगा। ओ एम आर सीट को गलत भरने या उसमें काट छाट करने पर विद्यार्थी स्वयं जिम्मेदार होगा, आपका सिलेक्शन नहीं होगा। सीधी बात ये बोलना चाह रहा है। ओ एम आर सीट पर किसी प्रकार का सुधार मान्य नहीं होगा। चलिए ये सारी चीजें हैं। इसके बाद आपको बहुत इंपॉर्टेंट चीज बता देता हूं मैं। देखिए पेपर कब होने वाला है, तो परीक्षा होने वाला आपका इक्कीस सात दो हजार चौबीस प्रातः ग्यारह बजे से डेढ़ बजे तक ये आपका एंट्रेंस एग्जाम होना है। साथ ही ओ एम आर सीट भरने के लिए आपको पंद्रह मिनट का समय दिया जाएगा। दस पैंतालीस से ग्यारह बजे तक का अतिरिक्त समय दिया गया आपको। क्लियर? अब हम देख लेते हैं संभाग जिनको समझ नहीं आ रहा था। जैसे आप कोरिया जिले के हो, सूरजपुर के हो, सरगुजा के हो, जसपुर के हो या बलरामपुर या फिर आपका एमसीबी अर्थात मनेन्द्रगढ़, चिरमिरी, भरतपुर, ये सारे बच्चे, ये जिले के सारे बच्चे कहाँ जाएंगे पेपर देने? सरगुजा जाएंगे। उसी प्रकार कांकेर, जगदलपुर, नारायणपुर, बीजापुर, दंतेवाड़ा, सुकमा, कोंडागांव, यहाँ के सारे बच्चे जाएंगे बस्तर। बालोद, मोहला मानपुर, अंबागढ़ चौकी, खैरागढ़, गंडई छुईखदान, राजनांदगांव, कबीरधाम, यहाँ के सारे बच्चे जाएंगे एंट्रेंस एग्जाम देने दुर्ग। उसी प्रकार गोरेला, पेंड्रा, मरवाही, कोरबा, रायगढ़, सक्ती, सारंगढ़, बिलाईगढ़, जांजगीर चांपा, मुंगेली, यहाँ के सारे बच्चे जाएंगे बिलासपुर पेपर देने। वही धमतरी, गरियाबंद, महासमुंद और बलौदा बाजार, ये सारे बच्चे जाएंगे रायपुर। क्लियर? कहाँ पेपर देने जाना है समझ आ गया होगा आपको। अब इसके बाद देखते हैं इसका मापदंड क्या हो सकता है। तो सबसे पहला तो मैं आपको बता ही दिया हूं कि भैया टेंथ में आपको फर्स्ट डिवीजन चाहिए ही चाहिए। दूसरा कि आप छत्तीसगढ़ का मूल निवास, मूल निवासी होना चाहिए।
उसके बाद है आपका छत्तीसगढ़ राज्य द्वारा अनुसूचित जाति अन्य पिछड़ा वर्ग का हो तो स्थायी जाति प्रमाण पत्र आपको बनवा लेना है। क्लियर। इसके बाद है विद्यार्थी को अन्य किसी विद्यालय से निष्कासित न किया गया हो, आपको टीसी लगेगा और मेडिकल बोर्ड का चिकित्सा प्रमाण पत्र लग जाएगा। साथ ही सिकल सेल का भी आपको जांच कराना होगा और यदि आप सिकल सेल के वाहक हैं तो आपको प्रवेश वहां नहीं दिया जाएगा। इसके बाद आवेदन भरने के लिए हम देख लेंगे कैसे आवेदन भरना है। देखिएगा, ऑनलाइन आवेदन पत्र भरने की प्रारंभ तिथि यह बेटा आपका 21/6/2024, मतलब आज से चालू हो गया। ऑनलाइन आवेदन भरने की अंतिम तिथि है 6/7/2024। साथ ही ऑनलाइन भरे गए आवेदन पत्र में त्रुटि सुधार ये आप करा सकते हैं 7, 8 और 9 तारीख को। उसी प्रकार आप देख पा रहे होंगे जो आपका एंट्रेंस एग्जाम होना है वो 21 जुलाई को होना है, 11 बजे से 1:30 बजे तक आपका एग्जाम होगा। तो ये डेडलाइन आपको जान के रखना है ताकि कहीं कोई दिक्कत ना हो एग्जाम फॉर्म वगैरह भरने में। तो आप सभी C G tribal dot in पर जाके इसका और मूल्यांकन कर सकते हैं और साथ ही यदि आपको फॉर्म भरना है तो Eklavya dot C G dot N I C dot in पर जाकर फॉर्म भर सकते हैं। ऑनलाइन फॉर्म भरना है आपको और जो रिसिप्ट मिलेगा उसको संभाल के रखना है, क्योंकि अभी आपका केवल फॉर्म भरा रहा है, इसके बाद आपको एडमिट कार्ड मिलना है, तो पंजीयन नंबर जो रहता है उसी से आपको एडमिट कार्ड मिल पाएगा। तो फ्रेंड, वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आप सबका, और आप सभी इसके लिए तैयारी चालू कर दें। हमारे चैनल में आपको पूरा डिटेल वीडियो मिल जाएगा, हर एक सब्जेक्ट के लिए, बायो जो मैथ्स वाले उनके लिए भी मिल जाएगा, सोशल वाले के लिए जो सामाजिक विज्ञान के वीडियोस हैं वो देखिएगा, सामान्य ज्ञान का डला हुआ है आपका G.K. सामान्य ज्ञान और भारत का सामान्य ज्ञान है ना, ये दोनों आएगा, छत्तीसगढ़ का सामान्य ज्ञान भी आएगा और भारत का भी आएगा। साथ ही आपका Reasoning का मानसिक योग्यता का 40 क्वेश्चन आना है और उसके लिए वीडियोस ऑलरेडी अपलोड कर दिए गए हैं, तो उसको आप देखिएगा। और कोई समस्या हो तो ज़रूर कमेंट्स करिएगा। Thank you so much for listening and watching my video.